हेलो दोस्त, मेरा नाम Vidya Shanker Pandey है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Google Maps का प्रयोग कैसे करते हैं, उससे shortest route कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, उस रूट को किसी और के साथ कैसे शेयर करते हैं, उस रूट पे कोई एडिशनल स्पॉट्स फाइंड करना है जैसे petrol pump या कोई रेस्टोरेंट आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। तो चलिए कंप्यूटर पे बैठते हैं और देखते हैं।
इसके लिए आपको सबसे पहले maps dot Google dot com खोलना है। उसके बाद ये विंडो खुल के आ जाएगी। फिर से आपको यहाँ पे अपना डेस्टिनेशन डालना है कि आपको कहाँ पे जाना है। तो मैंने यहाँ पे डाला है हुडा सिटी मेट्रो स्टेशन। इसने आइडेंटिफाई कर दिया। जो ये आप देख सकते हैं राइट साइड में एक पिन पॉइंट बन चुका है। फिर इस डायरेक्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको आपका सोर्स बताना है। चूँकि आप कंप्यूटर से यूज़ कर रहे हैं तो आपके जीपीएस को ये यूज़ नहीं कर सकता और बता नहीं सकता आपका लोकेशन क्या है। तो यहाँ पे आपको अपना सोर्स डालना है। मैंने यहाँ पे सोर्स डाला है सोर्स, सोर्स स्पॉट, पालम व्यापार केंद्र, ये जो हाईलाइट हो रहा है इसको हमने ले लिया। इसके बाद Google तुरंत एक shortest route बता देगा, जो आपको एक कलर में दिख रहा है। इस रूट, ये shortest route है। वैसे देख सकते हैं कि बाकी दो ब्राउन, ब्राउन कलर कह सकते हैं या लाइट ब्लैक कलर में जो दो और रास्ते दिखा रहे हैं वो लॉन्गेस्ट रास्ता, ये शॉर्टेस्ट रास्ता है। अब इस रूट को आपको किसी को एसएमएस करना है या ईमेल करना है या उसके मोबाइल पे डायरेक्ट भेजना है तो आपको भेज सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने जीमेल अकाउंट से लॉगिन करना होगा। तो चलिए मैं अपने जीमेल अकाउंट से इसको लॉगिन करता हूँ। यहाँ मैंने यूज़र आईडी डाल रखा है, फिर उसके बाद पासवर्ड डाल दिया है। अगर आपका जीमेल अकाउंट नहीं है तो मेरे प्रीवियस वीडियो को आप ज़रूर देखें और उसे अपना जीमेल आईडी बना लें। ये बहुत ही ईजी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज के डिजिटल लाइफ में। तो चलिए मैंने लॉगिन कर लिया। अब मैं इसको एसएमएस कर दूंगा। इससे मेरा एक, इस ईमेल आईडी से मेरा एक मोटोरोला का फ़ोन कॉन्फ़िगर्ड है, मैं डायरेक्टली उसको भी भेज सकता हूँ, मैं ईमेल भी कर सकता हूँ। तो चलिए मैं सबसे पहले इसको मोटोरोला फ़ोन को भेज के दिखाता हूँ कि कैसे ये जाएगा। जैसे ही इस आइकन पे आप इस लाइन पे या इस लिंक पे क्लिक करेंगे एक मैसेज आ जाएगा। तो चलिए मैं पहले इसको अपने फ़ोन पे भेजने की कोशिश करता हूँ। तो इस पर क्लिक किया, मैसेज आ गया कि sent to Motorola G third generation को ये, ये रूट एसएमएस हो गया। अब चलिए अगर ईमेल करना है तो ईमेल वाले लिंक पे क्लिक करें।
उस पर क्लिक करते ही नीचे आपका मैसेज आ चुका है कि ये इस ईमेल आईडी पे इस रूट को भेजा जा चुका है। चलिए इसको हम आइडेंटिफाई करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले अपने जीमेल अकाउंट में जाएंगे, उसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जब हम मेल चेक करेंगे तो देखेंगे कि ये इन्फॉर्मेशन आई हुई है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको डिस्प्ले कर, कर देना है और इसको आप खोल के जब ही व्यू टू Google Maps में इसको जब ही क्लिक करेंगे, वही रूट जो आपने दूसरे विंडो से निकाला था वो आपको ईमेल में आ चुका है और ये shortest route आप देख सकते हैं। इसको आप चाहें किसी अपने फ्रेंड को भेजना हो या किसी रिलेटिव को भेजना है जो आपके घर पे आ रहा है और उसको रास्ता नहीं पता है, तो इस तरह से आप उसको अपना रास्ता भेज सकते हैं। उस इस रूट को फॉलो करके वो आपके घर तक आ जाएगा।